Hi everyone and once again welcome back to the new video. उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो एक और नई वीडियो आप सभी लोगों के लिए, जो लोग भी Malta study visa पर malta आना चाहते हैं उन लोगों के लिए खुशखबरी है। खुशखबरी भी है, साथ में कुछ उसके नेगेटिव इम्पैक्ट भी है, वो भी मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। तो एक बड़ी अपडेट malta एम्बेसी की तरफ से है जो आप लोगों के लिए जानना बहुत ज़रूरी है। और बहुत सारे लोगों की ऐसी मेरे पास क्वेरी भी आ चुकी है कि हमारे साथ ऐसे ऐसे हुआ तो इसका सोल्यूशन क्या है। ठीक है, तो अभी रिसेंटली क्या हो रहा है कि आप लोगों को पता होगा कि malta का जो study visa है, आप लोग अपनी फ़ाइल सबमिट कराते हो वीएफएस में। वीएफएस में सबमिट कराने के बाद वीएफएस आपकी फ़ाइल को भेजता है सीबीयू के पास। अब जो सीबीयू है वो आपका डिसीजन लेता है कि क्या आपको study visa देना है या नहीं देना है, वो टोटली उनके ऊपर डिपेंड होता है। पहले क्या होता था कि पहले वो डॉक्यूमेंट मंगवाते थे, जो भी डॉक्यूमेंट होते थे वो आप उनको सबमिट कराते थे, फिर वो आपका एक इंटरव्यू लेते थे। उस इंटरव्यू के बेस पर आप लोगों का study visa वहाँ से अप्रूव होता था या रिजेक्ट होता था। अभी रिसेंटली क्या हो रहा है, कुछ 10 से 15 दिन हो गए इस बातों को, मतलब अब ये चल रहा है कंटिन्यूसली। बहुत सारे लोगों के साथ मैंने ये सिचुएशन देखी है कि वो लोग बोलते हैं कि हमें ऑलमोस्ट 35 डे या 40 डे या 35 डे कुछ ऐसे मतलब हो गए हैं, उनको महीने से ऊपर हो गया है अपनी फ़ाइल को सबमिट किए हुए, बट वहाँ से कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है। अब देखो रिस्पॉन्स क्यों नहीं आ रहा है। अभी जो malta का सीबीओ है वो क्या कर रहा है कि वो लोगों का इंटरव्यू नहीं ले रहा है। इंटरव्यू ना लेने का रीज़न I don't know क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता, बट अभी के टाइम में इंटरव्यू नहीं हो रहा है Malta study visa के। अगर एक दो बंदे का इंटरव्यू आ भी जाता है, ठीक है, इन द केस अगर आ भी गया तो उनसे चार पांच क्वेश्चन पूछे हैं, उससे अलावा कुछ नहीं पूछा है। देखो वैसे तो देखा जाए तो बहुत अच्छी बात है अगर malta का study visa का इंटरव्यू नहीं हो रहा है, लोग यहाँ पर ईजिली आ भी सकते हैं, क्योंकि study visa का जो सक्सेस रेट है पहले भी बहुत अच्छा था और अभी भी बहुत अच्छा मिलेगा, ठीक है। बट एक प्रॉब्लम जो हम लोगों ने इसमें देखी है कि जितने लोगों का भी अभी तक इंटरव्यू नहीं हुआ है उनमें से ऑलमोस्ट 90% लोगों का Visa रिफ्यूज़ हो गया है। मुझे नहीं पता कि वो लोगों का Visa क्यों रिफ्यूज़ कर रहे हैं। malta के study visa के लिए दो बेसिक चीज़ें हैं, एक है आपके डॉक्यूमेंट, दूसरा है आपका इंटरव्यू। पहले आपका जो डॉक्यूमेंट है वो सबको चेक होता था, अगर उनको लगता था कि डॉक्यूमेंट जेन्युइन है तो आपका मतलब फिर आपका एक इंटरव्यू होता था, इंटरव्यू के बेस पर आपका Visa आ जाता था। बट अभी वो लोग क्या कर रहे हैं कि वो सिर्फ डॉक्यूमेंट के बेस पर ही आप लोगों को Visa दे रहे हैं और या फिर रिजेक्ट कर रहे हैं। तो मेक श्योर अब जो भी लोग डॉक्यूमेंट अपलोड करने वाले हों, एक तो आपके डॉक्यूमेंट प्रॉपर जेन्युइन हो और दूसरा वो प्रॉपर तरीके से अरेंज करके आप लोगों ने सबमिट किए हो, क्योंकि डॉक्यूमेंट के बेस पर ही सारा Visa आपका आएगा।
मोस्ट ऑफ द केस में अब इंटरव्यू नहीं आ रहे हैं, तो इस बात का बिल्कुल पक्के से ध्यान रखना। ज़रूरी नहीं है कि आपका इंटरव्यू आए, लेकिन अगर आ जाता है तो उसके लिए भी प्रिपेयर ज़रूर रहना, क्योंकि अगर आपका इंटरव्यू आता है तो आप लोगों के लिए बहुत अच्छी बात है, क्योंकि उन लोगों को आपके बारे में थोड़ा बहुत उसके बारे में पता चलेगा। अदरवाइज़ अगर वो डॉक्यूमेंट के बेस पर ही Visa देते रहे तो बहुत सारे लोगों के Visa रिफ्यूज़ होंगे। तो मेक श्योर कि आप लोग भी इंटरव्यू की तैयारी साथ के साथ रखें। बट latest update यही है कि बहुत सारे लोगों की क्वेरी थी कि हम मतलब काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हैं कि वहाँ से कोई रिस्पॉन्स क्यों नहीं आ रहा है। तो रिस्पॉन्स ना आने का रीज़न यही था कि वो लोग इंटरव्यू नहीं ले रहे हैं, वो डायरेक्ट आपका जो पासपोर्ट है वो डिस्पैच कर रहे हैं। तो ठीक है, ये latest update थी। इंटरव्यू की तैयारी आप पक्के से रखना, और इंटरव्यू अगर ना आए तो थोड़ा बहुत आपको डाउट रहेगा, क्योंकि अभी तक भी जितने भी केस मैंने देखे हैं सबके ऑलमोस्ट Visa रिफ्यूज़ हुए हैं। तो प्रेयर करना कि आप लोगों का इंटरव्यू आ जाए अब की बार, क्योंकि इंटरव्यू आना एक पॉजिटिव पॉइंट है यहाँ पर। ठीक है, तो ये latest update थी आप लोगों के लिए। होप सो आप लोगों को वीडियो थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ में चैनल को सब्सक्राइब। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।